Hello friends, welcome to AVS study point. तो फ्रेंड्स, आज आप लोगों के लिए लेके आए हैं एक स्पेशल वीडियो। यह वीडियो खास उन लोगों के लिए है जो स्पेशल रेलवे की तैयारी करते हैं। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा समय न लेते हुए 100+ क्वेश्चंस हम लोग कम से कम समय में करने का प्रयास करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल के साथ नए हैं तो हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे। अगर इस वीडियो का पीडीएफ आपको डाउनलोड करना है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो का पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा और जाकर के उस लिंक के थ्रू इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ। अर्जुन पुरस्कार का आरंभ हुआ था 1961 से। यह अर्जुन पुरस्कार जो है खेल के क्षेत्र में दिया जाता है। कलिंग पुरस्कार दिया जाता है तो यह यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है। यह विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। पृथ्वी की घूर्णन गति उच्चतम होती है, उत्तरी ध्रुवों पर होती है। केंद्र शासित प्रदेशों का शासन चलाया जाता है तो राष्ट्रपति के द्वारा चलाया जाता है। विश्व में प्रथम नोबेल पुरस्कार साहित्य में दिया गया था तो किसे दिया गया था? टोनी मॉरिसन को दिया गया था। एशिया विकास बैंक का मुख्यालय मनीला में है। यह मनीला फिलीपींस में पड़ता है। अशोक का अभिलेख सर्वप्रथम कब और किसने पढ़ा? तो 1837 में जेम्स प्रिंसेप के द्वारा पढ़ा गया यह प्राचीन अभिलेख है। भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन है? तो वह है सियाचिन ग्लेशियर। मोहिनी अट्टम कहाँ का नृत्य है? तो यह केरल का नृत्य है। प्रथम योग्य विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ हुई थी? तो मुंगेर में हुई थी। आकाश में सर्वाधिक चमकदार तारा है वो जो है साइरस है। डेंगू ज्वर होता है विषाणु के द्वारा होता है। जोग या गरसोप्पा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? शरावती नदी पर स्थित है जो कर्नाटक राज्य में है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मेटूर बांध किस नदी पर बना है? तो मेटूर बांध कावेरी नदी पे बना है। जैविक चट्टान है, कोयला एक जैविक चट्टान है। एथलीट फुट नामक बीमारी होती है तो फंगस के द्वारा होती है। उपराष्ट्रपति का कार्यकाल होता है 5 वर्ष के लिए होता है। रोलेट एक्ट किस वायसराय के काल में पारित हुआ? तो किस वायसराय के काल में पारित हुआ? लॉर्ड चेम्सफोर्ड के चेम्सफोर्ड के काल में पारित हुआ। संविधान के समक्ष उद्देशिका प्रस्तावित किसने किया था? तो वो जवाहरलाल नेहरू ने किया था। बाणभट्ट किसके दरबारी थे? तो बाणभट्ट किसके दरबारी थे? हर्षवर्धन के दरबारी थे। खुद को बंगाल का शेर कहने वाला गवर्नर जनरल कौन था? तो खुद का बंगाल का शेर कहने वाला गवर्नर जनरल वो लॉर्ड वेलेजली था। इस्लाम की स्थापना हुई थी 7वीं शताब्दी में हुई थी। पृथ्वी की भूपृष्ठीय स्तर को क्या कहा जाता है? तो उसको सियाल कहा जाता है। भारत छोड़ो आंदोलन 1942 के दौरान भारत का वायसराय कौन था? तो भारत का उस समय वायसराय लॉर्ड लिनलिथगो था। टिहरी बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? तो टिहरी बांध का निर्माण किस नदी पे हुआ है? तो भागीरथी पे हुआ है। स्टैचू ऑफ लिबर्टी कहाँ स्थित है? तो स्टैचू ऑफ लिबर्टी न्यूयॉर्क में स्थित है। कश्मीर में हिंदू राज्य की स्थापना सर्वप्रथम किसने किया था? तो कश्मीर में हिंदू राज्य की स्थापना सर्वप्रथम करने वाले सुहादेव थे। रेलवे बजट को आम बजट से कब अलग किया गया था? तो रेलवे बजट को आम बजट से अलग 1924 से 25 में किया गया था। चींटियों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? चींटियों में फार्मिक अम्ल पाया जाता है। भारत में पंचवर्षीय योजना को किसने विकसित किया? तो पीसी महालनोबिस ने किया था। भारत में पिन कोड की शुरुआत कब हुई थी? तो भारत में पिन कोड की शुरुआत 1972 में हुई थी। श्रवण बेलगोला में गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण किसने करवाया था? तो इस मूर्ति का निर्माण चामुंड राय ने करवाया था। सौंदर्य शास्त्र का अध्ययन करने वाला विज्ञान कहलाता है, तो वह विज्ञान कैलोलॉजी कहलाता है। राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है 6 वर्ष का होता है। विश्व बैंक का मुख्यालय है वाशिंगटन डीसी। किस रंग में तरंगदैर्ध्य सर्वाधिक होती है? तो वह लाल रंग है जिसमें तरंगदैर्ध्य सर्वाधिक होती है। बियर और बुल शब्दों का प्रयोग होता है, तो बियर और बुल शब्दों का प्रयोग शेयर बाजार में होता है।
शरीर के ताप को नियंत्रित करता है तो कौन करता है? हाइपोथैलेमस करता है। पंचवर्षीय योजना का विचार किस देश से लिया गया है? तो यह रूस से लिया गया है। ठोस कोण की इकाई होती है स्टेरेडियन। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है 9.46 × 10^12 किमी। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है 9.46 गुणे 10 की पावर 12 किलोमीटर। प्रकाश वर्ष का मात्रक दूरी है। सॉरी फ्रेंड, प्रकाश वर्ष मात्रक है तो दूरी का मात्रक है। अलाउद्दीन खिलजी का दरबारी कवि था तो वो अमीर खुसरो था। चीन ने भारत पर आक्रमण कब किया? तो 1962 में किया। आँख के भीतर पश्च सतह को कहा जाता है उसे दृष्टि पटल कहा जाता है। दूरी की सबसे बड़ी इकाई होती है तो पार्सेक होती है। 1 किलोवाट घंटा कितने किलो कैलोरी के बराबर होता है? तो कितने कैलोरी के बराबर होता है? 860 किलो कैलोरी के बराबर होता है। राज्य विलय नीति को किसके शासनकाल में हुआ था? राज्य विलय नीति लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में हुआ था। लिग्नाइट कोयला को क्या कहा जाता है? भूरा कोयला भी कहा जाता है। भारत की पहली महिला शासिका थी तो वो कौन थी? रजिया सुल्तान थी। सबसे पहला भारत निर्मित प्रक्षेपास्त्र है तो वो है पृथ्वी। मौसम विज्ञान अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो वो नई दिल्ली में है। मृग मरीचिका बनने का प्रमुख कारण क्या है? पूर्ण आंतरिक के कारण बनता है। धूप चश्मा में किस कांच का प्रयोग होता है? तो धूप चश्मा में जिस कांच का प्रयोग होता है वह है क्रुक्स कांच। क्रुक्स कांच का प्रयोग धूपी चश्मा में किया जाता है। समुद्र की गहराई मापी जाती है तो फैदोमीटर के द्वारा मापी जाती है। सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह है बुध है। इमली में कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो टार्टरिक अम्ल पाया जाता है। जैविक मरुस्थल किसे कहा जाता है? दामोदर नदी को कहा जाता है। बिहार का शोक कहा जाता है तो किसे कहा जाता है? शोक नदी को कहा जाता है।
विकासवाद का सिद्धांत किसने दिया था? चार्ल्स डार्विन ने दिया था। राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय एकता दिवस 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। चीन की सबसे प्राचीन सभ्यता कौन है? तो स्वान है। तो फ्रेंड्स स्वान गलत लिखा गया है, तो स्वान ऐसे होगा, बड़ा सा होगा स्वान। चीन की सबसे बड़ी प्राचीन सभ्यता, जो प्राचीन सभ्यता है चीन की, स्वान है। लक्षद्वीप की बोली जाने वाली भाषा है तो है मलयालम। मैग्नेटाइट का रासायनिक सूत्र है Fe3O4। द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस का रासायनिक नाम है तो द्रवीकृत पेट्रोलियम गैस का रासायनिक नाम ब्यूटेन है। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? तो यह मुंडकोपनिषद से लिया गया है। बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ था, तो लॉर्ड कर्जन के समय में हुआ था। जो बंगाल का विभाजन हुआ लॉर्ड कर्जन के द्वारा हुआ, 1905 ईस्वी में हुआ था। विश्व की पहली चालक रहित ट्रेन कब और कहाँ चली थी? तो विश्व की पहली चालक रहित ट्रेन 2003 में सिंगापुर में चली थी। कृष्णदेव राय समकालीन थे तो किसके समकालीन थे? बाबर के समकालीन थे। भारत में बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो औरंगाबाद महाराष्ट्र में स्थित है। 42वें संविधान संशोधन 1976 द्वारा कौन कौन शब्द जोड़े गए थे? तो 42वें संविधान संशोधन 1976 द्वारा 3 शब्द जोड़े गए थे, जो पहला समाजवादी, दूसरा धर्मनिरपेक्ष, तीसरा अखंडता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मालप्रभा परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक राज्य में स्थित है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये भी कर्नाटक में स्थित है। अधिकांश मौसमी घटनाएं होती हैं क्षोभ मंडल में होती हैं। भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस अध्यक्ष कौन थे? तो भारत की आज़ादी के समय कांग्रेस अध्यक्ष जेबी कृपलानी थे।
भारत और पाकिस्तान के बीच किस रेखा के द्वारा सीमा निर्धारण होता है? तो रेडक्लिफ के द्वारा होता है। भारत में प्याज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? तो महाराष्ट्र है। विद्युत रासायनिक सेल को किसने बनाया था? तो लेक्लांसे ने बनाया था। वह कौन सी धातु है जो हवा के संपर्क में आते ही जल उठती है? तो वह फास्फोरस है जो हवा के संपर्क में आते ही जल उठती है। शुष्क बर्फ कहा जाता है तो शुष्क बर्फ किसे कहा जाता है? ठोस कार्बन डाइऑक्साइड को कहा जाता है। मुख्य यामोत्तर रेखा का देशांतर होता है तो 0 डिग्री होता है। राजस्थान नहर को किस नदी से पानी मिलता है? तो किस नदी से पानी मिलता है? सतलज नदी से मिलता है। राजस्थान नहर को पानी मिलता है तो सतलज नदी से मिलता है। किस रुधिर वर्ग को सर्वदाता के नाम से जाना जाता है? तो ओ रुधिर वर्ग को सर्वदाता के नाम से जाना जाता है। धरातल पर ऊर्जा का अंतिम स्रोत क्या है? तो सौर ऊर्जा है धरातल पर अंतिम ऊर्जा का स्रोत। अस्पृश्यता का अंत किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो अस्पृश्यता का अंत अनुच्छेद 17 से संबंधित है। तालिकोटा या राक्षसी तांगड़ी का युद्ध कब हुआ था? तो 1565 में हुआ था। हिमालय की सबसे पूर्वी चोटी है, उसका नाम नामचा बरवा है। लोहो या लाहो किस राज्य का नृत्य है? तो लोहो या लाहौर जो मेघालय राज्य है वहाँ का नृत्य है। चीन की मुद्रा क्या है? तो चीन की मुद्रा का नाम युआन है। HTML का पूर्ण रूप है? तो HTML का पूर्ण रूप है hyper text markup language. Marsh gas कहा जाता है, किसे कहा जाता है? मीथेन को कहा जाता है। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना किसने की? तो हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने विजयनगर साम्राज्य की स्थापना की। दोनों ने मिलकर के इस साम्राज्य को बसाया था। मनुष्य में कितने जोड़े गुणसूत्र पाए जाते हैं? तो 23 जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। उबेर कप किस खेल से संबंधित है? उबेर कप किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से संबंधित है। राष्ट्रीय शोध संस्थान कहाँ है? तो नागपुर में है। सूर्य के बाद पृथ्वी के सबसे नज़दीक तारा कौन है? तो प्रॉक्सिमा सेंचुरी है। मोतियों का द्वीप कहा जाता है बहरीन को। भारत की सीमा कितने देशों के साथ जुड़ी है? तो भारत की सीमा 7 7 देशों के साथ जुड़ी हुई है। एक पहला है बांग्लादेश, जिसकी लंबाई 4096 किलोमीटर है। दूसरा चीन है, जिसकी लंबाई 3488 किलोमीटर है। तीसरा पाकिस्तान 3323 किलोमीटर के साथ जुड़ा हुआ है। नेपाल 1751 किलोमीटर के साथ जुड़ा है। म्यांमार 1643 किलोमीटर के साथ जुड़ा है। भूटान 699 किलोमीटर के साथ और अफगानिस्तान 106 किलोमीटर के साथ जुड़ा है। तो सबसे कम दूरी साझा करने वाला अफगानिस्तान है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हिंडनबर्ग जो रेखा है किसके बीच स्थित है? तो हिंडनबर्ग रेखा जर्मनी और पोलैंड के बीच स्थित है। सबसे अधिक पारा कहाँ पाया जाता है? तो स्पेन में पाया जाता है। पेरियार नदी किस राज्य में बहती है? केरल राज्य में बहती है। जालियांवाला बाग हत्याकांड की जांच के लिए किस आयोग का गठन किया गया था? तो किसका गठन किया गया था? हंटर कमीशन का गठन किया गया था। भारतीय संविधान में संघीय व्यवस्था किस देश से लिया गया है? तो कनाडा से लिया गया है। भारत की मुख्य भूमि के तटीय भाग की लंबाई कितनी है? तो 6100 किलोमीटर है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, प्रकृति में पाए जाने वाला पदार्थ जो है हीरा है। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है कि मेरी वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी।